Radhe Radhe everyone, my Pacific world में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, सावन का पावन पवित्र महीना शुरू होने वाला है और आज की वीडियो में हम जानेंगे कि इस वर्ष यानी दो हज़ार चौबीस में सावन महीना कब प्रारंभ हो रहा है, कब सावन महीना पूर्ण हो रहा है और सावन के व्रत हमें कैसे करने हैं, सावन सोमवार के व्रत हम कैसे करेंगे,
सावन के सोमवार को पूजा कैसे करते हैं, व्रत में क्या खाते हैं, किस तरह हम संकल्प लेते हैं और किस तरह उद्यापन करते हैं, यानी सावन सोमवार से संबंधित सारी जानकारी आपको आज की वीडियो में मिलेगी, इसलिए वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें।
तो देखिए, इस वर्ष यानी दो हज़ार चौबीस में बाईस जुलाई से सावन महीना प्रारंभ हो रहा है और उन्नीस अगस्त दिन सोमवार को ही सावन का महीना समाप्त हो रहा है। तो जब हमारा सावन का महीना शुरू होगा, बाईस जुलाई को भी सोमवार का दिन है और उन्नीस अगस्त जब सावन का महीना समाप्त होगा तब भी सोमवार का दिन है। तो इसलिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है इस वर्ष सावन का महीना। तो पहले जान लेते हैं कि सावन के सोमवार हम कैसे करते हैं। तो देखिए, सावन के महीने में जब सोमवार आता है उस दिन हमें व्रत करना होता है, जिसे हम सावन के सोमवार कहते हैं। तो देखिए, तीन तरह से सावन के सोमवार का व्रत किया जाता है। सबसे ज्यादा लोग सावन के सोमवार का फलाहार व्रत करते हैं। तो आप चाहें तो फलाहार व्रत कर सकते हैं, आप चाहें तो एक समय भोजन करके आप सावन के सोमवार का व्रत कर सकते हैं, या आप चाहें तो आप लौंग का जोड़ा, किशमिश का जोड़ा या कोई भी मतलब कोई स्पेशल कोई चीज की सिर्फ मुझे यही खानी है, तो उस तरह का संकल्प लेकर भी आप व्रत कर सकते हैं। सावन के सोमवार के दिन सुबह सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करने के बाद आप अपने घर के मंदिर में जहां भी आप पूजा करते हैं वहां पर भगवान शिव शंकर की जो फोटो या प्रतिमा जो भी आपके पास है उनके सामने दीपक जलाकर पूजा करेंगे। हाथ जोड़कर भगवान शिव शंकर से प्रार्थना करेंगे, हे भगवान, आज से मैं आपके निमित्त ये पूजा, ये व्रत कर रही हूँ या कर रहा हूँ, आप मेरी पूजा को स्वीकार करें, मेरे व्रत को स्वीकार करें और मेरी मनोकामना पूर्ण करें। ऐसे हम व्रत का संकल्प कर लेंगे। उसके बाद आप चाहें तो अगर आपके घर के आसपास कोई मंदिर है तो अति उत्तम, मंदिर में जाके, शिवालय में जाके आप पूजा करें। भगवान शिव शंकर के मंदिर में जाएं, भगवान शिव शंकर को जल, बेलपत्र, दूध और धतूरा, भांग, जो भी फल आपके पास है वो फल, यानी जो भी पूजा सामग्री है वो सब आप भगवान शिव शंकर को समर्पित करें, दीपक जलाकर आरती करें, पूजन करें। अगर आपके घर के आसपास कोई मंदिर नहीं है तो आप घर पर ही भगवान शिव शंकर का जो शिवलिंग होता है, आप मिट्टी से पार्थिव शिवलिंग बना सकते हैं या आपके पास पहले से शिवलिंग है तो उनका पूजन आप कर सकते हैं।
और हाँ, ध्यान रहे कि जब सुबह आप पूजा का संकल्प करेंगे उसी समय पर यह संकल्प कर लें कि आपको किस तरह के व्रत करने हैं, यानी फलाहार करने हैं, एक समय भोजन के व्रत करने हैं या आपको किसी पर्टिकुलर एक चीज़ को खा के ही व्रत करने हैं, ये आप सुबह संकल्प के टाइम पर ही बोल दें। इस तरह से सुबह हम पूजा कर लेंगे। पूजा करने के बाद आप चाय पानी पी सकते हैं। अगर आप बीमार हैं या प्रेग्नेंट हैं तो दिन में आप फल फ्रूट भी खा सकते हैं। तो इस तरह पूरा दिन हम व्रत करेंगे। शाम के समय हमें अपने व्रत को खोलने के लिए प्रसाद बनाना है, यानी कि अपने लिए खाना बनाना है। तो जैसा भी आपने व्रत का संकल्प किया है उस हिसाब से आप प्रसाद बना लीजिएगा। फिर भगवान के सामने दिया जला के आरती करेंगे, जो भी प्रसाद बनाया है उसका भोग चढ़ाएंगे और पूजा करने के बाद फिर शाम को हम अपना व्रत खोल लेंगे, यानी हम प्रसाद ग्रहण कर लेंगे।
इसी तरह से हमें सावन के सभी सोमवार को व्रत करना है। व्रत करने के बाद हमें उद्यापन करना है। देखिए, कोई भी व्रत तभी पूर्ण होता है जब हम उसका उद्यापन कर देते हैं। सावन में जितने भी सोमवार आएंगे सब में हमें व्रत करना है इसी तरह से। उसके बाद जब आखिरी सोमवार आएगा उसमें हमें व्रत का उद्यापन करना है। सावन के सोमवार का जब हम उद्यापन करते हैं तो भगवान शिव शंकर माता पार्वती के लिए कपड़े, माता पार्वती का श्रृंगार का सामान, दक्षिणा और खाने के लिए कोई भी प्रसाद, खाने की कोई भी चीज, ये लेकर हम भगवान शिव शंकर के मंदिर में भगवान शिव शंकर और माता पार्वती को चढ़ा देते हैं और प्रसाद सभी में बांट देते हैं। इस तरह से बहुत सूक्ष्म तरीके से आप सावन के सोमवार का उद्यापन कर सकते हैं। तो सावन के सोमवार के व्रत जब भी आप करें, उद्यापन आप जरूर करें। अगले साल जब आप व्रत दोबारा करेंगे तो दोबारा से संकल्प करेंगे, दोबारा व्रत करेंगे और दोबारा से उद्यापन करेंगे। यानी सावन के सोमवार का उद्यापन हर साल किया जाता है। व्रत तभी पूर्ण होते हैं जब हम उसके निमित्त उद्यापन यानी उसके निमित्त कुछ दान कर देते हैं।
तो फ्रेंड्स, ये थी सावन के सोमवार के व्रत की संपूर्ण जानकारी।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, वीडियो आपके लिए थोड़ी बहुत भी यूजफुल हो तो प्लीज प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। और हम महिलाएं घर में तीज त्योहार कैसे करते हैं ये देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। भगवान शिव शंकर माता पार्वती की कृपा आप पर सर्वदा बनी रहे, इसी कामना के साथ फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में। तब तक के लिए ओम नमः शिवाय, राधे राधे।